आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं pradeshik samachar। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं राशिद अहमद खान। पहले मुख्य समाचार। एटीएस ने पाकिस्तान से जुड़े जासूसी गिरोह का पर्दाफाश किया। गृह मंत्री भूपेंद्र सिंह ने दी बधाई। प्रदेश में अंतर्राष्ट्रीय वेदांत संस्थान की होगी स्थापना। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने ओंकारेश्वर में की घोषणा। राष्ट्रीय कृमि दिवस के मौके पर प्रदेश के सभी स्कूलों और आंगनवाड़ियों में पिलाई गई कृमिनाशक दवा। और राज्य में सर्दी का असर हुआ कम। मौसम केंद्र ने अगले दो दिनों में पूर्वी मध्य प्रदेश में तापमान में कमी आने की संभावना जताई। अब समाचार विस्तार से। प्रदेश के आतंकरोधी दस्ते एटीएस ने गुप्त और सैन्य सूचनाएँ अन्य देशों को भेजने वाले हवाला कारोबार लॉटरी द्वारा धोखाधड़ी में लिप्त एक गिरोह का पर्दाफाश किया है। इस गिरोह के तार पाकिस्तान से जुड़े हैं। एटीएस के पुलिस महानिरीक्षक संजीव शमी ने आज भोपाल में पत्रकारों को बताया कि इस संबंध में 11 लोगों को हिरासत में लिया गया है। पाँच व्यक्ति ग्वालियर, तीन भोपाल, दो जबलपुर और एक सतना से पकड़ा गया है। गिरोह का सरगना सतना का बलराम बताया गया है, जो पाकिस्तानी आकाओं के संपर्क में था। पैसा बलराम के ही खाते में आता था, जिसे वो अन्य लोगों के खातों में स्थानांतरित करता था। ये गिरोह अंतर्राष्ट्रीय फोन कॉलों को भारतीय कॉलों में बदल देता था। कुछ टेलीकॉम कर्मचारियों और उनके संबंधियों की भी इस गिरोह में संलिप्तता की बात सामने आई है। आरोपियों से पूछताछ जारी है। गृहमंत्री भूपेंद्र सिंह ने 11 संदिग्धों को पकड़ने पर एटीएस को बधाई दी है। उन्होंने कहा कि ये जासूस देश और प्रदेश के लिए खतरा थे। एटीएस ने उन्हें पकड़कर प्रशंसनीय कार्य किया है। पुलिस महानिदेशक ऋषि कुमार शुक्ला ने आज कहा कि पुलिस की बेहतर कार्यप्रणाली के लिए 160 वर्ष पुराने भारतीय दंड संहिता और दंड प्रक्रिया संहिता में बदलाव समय की आवश्यकता है। उज्जैन में उन्होंने कहा कि ब्रिटिशकालीन कानूनों के कारण पुलिस को कार्य करने में काफी कठिनाई आती है। श्री शुक्ला ने कहा कि आने वाले समय में साइबर क्राइम बढ़ेगा। अपराधियों को पकड़ने और अपराधों को रोकने में साइबर विशेषज्ञों की महती भूमिका होगी। आदि शंकराचार्य की तपस्थली खंडवा जिले स्थित ओंकारेश्वर में आज मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने अंतर्राष्ट्रीय वेदांत संस्थान की स्थापना की घोषणा की। उन्होंने यहां नर्मदा नदी के तट पर आदि शंकराचार्य का स्मरण प्रसंग कार्यक्रम को संबोधित करते हुए कहा कि आदि शंकराचार्य के दर्शन को भी पाठ्यक्रम में शामिल किया जाएगा। साथ ही ओंकारेश्वर में शंकराचार्य की एक बड़ी प्रतिमा भी लगेगी। इस अवसर पर राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के सह सरकार्यवाहक सुरेश सोनी, जूना अखाड़ा के आचार्य महामंडलेश्वर स्वामी अवधेशानंद, चिन्मय मिशन के स्वामी तेजोश और साध्वी ऋतंभरा भी मौजूद थीं।
मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने आज कहा कि ओंकारेश्वर की प्राचीन कला के बरकरार रखते हुए अद्भुत एवं भव्य मंदिर का निर्माण कराया जाएगा। वे आज ओंकारेश्वर मंदिर में पूजा अर्चना और जलाभिषेक कर दर्शन करने पहुँचे थे। मुख्यमंत्री ने कहा कि परमार काल के बाद ओंकारेश्वर महादेव मंदिर के कई बार जीर्णोद्धार कार्य किए गए हैं। प्राचीन ओंकारेश्वर महादेव मंदिर से जुड़े सभी तथ्यों को जानकर नवीन संकल्पना के आधार पर मंदिर का निर्माण किया जाएगा। 11 फरवरी को वार्षिक नेशनल लोक अदालत में अन्य समझौता योग्य प्रकरणों के अलावा चेक बाउंस के प्रकरणों का भी निराकरण किया जाएगा। चेक बाउंस के प्रकरणों का लोक अदालत में निराकरण होने पर जहाँ फरियादी को उसके द्वारा अदा की गई संपूर्ण कोर्ट फ़ीस वापस हो जाती है, जो भी व्यक्ति चेक बाउंस के प्रकरणों में समझौता करना चाहते हैं, उनके लिए यह एक अच्छा अवसर है। सरकार आकाशवाणी के ज़रिए तेरह राज्यों में बारह राष्ट्रीय राजमार्गों पर यातायात संबंधी ताज़ा जानकारी उपलब्ध कराने के लिए राजमार्ग सलाहकार सेवाएँ शुरू करने वाली है। लोकसभा में पूरक प्रश्नों का उत्तर देते हुए सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने बताया कि दिल्ली जयपुर राष्ट्रीय राजमार्ग पर प्रायोगिक परियोजना का पहला चरण लागू किया जा चुका है। उन्होंने कहा कि दिल्ली, अलवर और जयपुर में आकाशवाणी केंद्रों के ज़रिए हर दिन पाँच पाँच मिनट के अट्ठारह बुलेटिनों के अंतर्गत यातायात की ताज़ा जानकारी दी जा रही है। pradeshik samachar आकाशवाणी भोपाल से प्रसारित किए जा रहे हैं। ताज़ा समाचार जानने के लिए आप हमारी website news on A I R dot N I C dot I N पर भी रजिस्टर कर सकते हैं। हिंदी में समाचारों के लिए मोबाइल पर लिखें ए I R space दें, फिर लिखें एच और इसे भेज दें सात सात तीन आठ दो नौ नौ आठ नौ नौ पर। ये सेवा निशुल्क है। और अब समय है एक छोटे से अंतराल का। प्रादेशिक समाचारों में एक बार फिर स्वागत है। प्रदेश के सभी स्कूलों और आंगनवाड़ियों में राष्ट्रीय कृमि मुक्ति दिवस के मौके पर आज एक से उन्नीस वर्ष के बच्चों को कृमिनाशक दवा दी गई। जो बच्चे आज इस दवा को लेने से वंचित रह गए, उन्हें 15 फरवरी को फिर दवा दी जाएगी। राजधानी भोपाल के Raja Bhoj higher secondary school में बच्चों को कृमिनाशक दवा पिलाकर अभियान की शुरुआत की गई। इस मौके पर स्वास्थ्य विभाग के प्रमुख सचिव गौरी सिंह एवं महिला एवं बाल विकास विभाग के प्रमुख सचिव जे एन कंसोटिया उपस्थित थे। देवास ज़िले में तीन हज़ार से अधिक स्कूलों और सत्रह सौ से अधिक आंगनबाड़ी केंद्रों में कृमिनाशक दवा पिलाई गई। नीमच ज़िले में विधायक दिलीप सिंह परिहार ने राष्ट्रीय कृमि दिवस, मुक्ति दिवस पर जिला स्तरीय कार्यक्रम का शुभारंभ किया। मंडला ज़िले के आदिवासी बहुल इलाकों में भी कृमिनाशक दवा दी गई। शहडोल, आगरमालवा, बैतूल सहित अन्य जिलों से भी बच्चों को कृमिनाशक दवा दिए जाने के समाचार मिले हैं।
खाद्य नागरिक आपूर्ति एवं उपभोक्ता संरक्षण विभाग द्वारा सभी कलेक्टरों को गेहूँ उपार्जन के लिए पंजीकृत किसानों के खाते जिला सहकारी बैंक में खुलवाने के निर्देश दिए गए हैं। आयुक्त सहकारिता द्वारा इस संबंध में पत्र लिखा गया है। गेहूँ उपार्जन के लिए पंजीकृत किसानों को सुविधाजनक ढंग से भुगतान सुनिश्चित करने के लिए यह कदम उठाया जा रहा है। पेंशन निधि विनियामक और विकास प्राधिकरण पीएफआरडीए द्वारा इस महीने की पंद्रह तारीख तक राष्ट्रीय पेंशन प्रणाली के बारे में नवीन पेंशन योजना से जुड़े अभिदाताओं को जानकारी देने के लिए जागरूकता पखवाड़ा घोषित किया गया है, जिसके तहत अभिदाताओं को योजना से संबंधित ऐप्स की प्रक्रिया से अवगत कराया जाएगा। सरकार का 15 अगस्त 2022 तक सभी परिवारों को बिजली उपलब्ध कराने का लक्ष्य है। बिजली मंत्री पीयूष गोयल ने आज लोकसभा में एक पूरक प्रश्न के उत्तर में बताया कि सरकार इसके लिए प्रतिबद्ध है और लक्ष्य को प्राप्त करने के प्रयास जारी हैं। कांग्रेस विधायक जीतू पटवारी ने मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान से मांग की है कि प्रदेश में भाजपा नेताओं और उनके संबंधियों के नाम पर अवैध रूप से संचालित खदानों पर सख्त कार्यवाही की जाए। आज मीडिया में जारी एक बयान में उन्होंने कहा कि खनिज माफिया को राजनीतिक संरक्षण प्राप्त है। श्री पटवारी ने कुछ राजनेताओं और उनके संबंधियों की सूची जारी की है, जिन पर अवैध उत्खनन में शामिल होने का आरोप लगाया है। उन्होंने कहा कि मध्य प्रदेश को रेत खनन से मुक्त प्रदेश के रूप में स्थापित कर नर्मदा और अन्य नदियों को रक्षा की रक्षा हो पाएगी। राज्य में सर्दी का असर कुछ कम हुआ है। पिछले 24 घंटों के दौरान न्यूनतम तापमान सागर, भोपाल और उज्जैन संभागों में काफ़ी अधिक बढ़े। ये चंबल, सागर, भोपाल, इंदौर, उज्जैन और ग्वालियर संभागों में सामान्य से काफ़ी अधिक रहे। वहीं शेष संभागों में ये सामान्य रहे। रात का सबसे कम न्यूनतम तापमान 9 डिग्री सेल्सियस दमोह, रीवा, नौगांव और मलाजखंड में दर्ज किया गया। राजधानी भोपाल में चौदह दशमलव दो डिग्री सेल्सियस न्यूनतम तापमान दर्ज किया गया, जो सामान्य से तीन डिग्री अधिक रहा। मौसम केंद्र भोपाल ने अगले दो दिनों में पूर्वी मध्य प्रदेश में तापमान में कमी आने की संभावना जताई है। वहीं कल सुबह तक चंबल संभाग तथा ग्वालियर, दतिया, टीकमगढ़ और छतरपुर जिलों में कहीं कहीं कोहरा छा सकता है। अब कुछ समाचार संक्षेप में। राज्यपाल ओपी कोहली, प्रदेश भाजपा अध्यक्ष नंद कुमार सिंह चौहान सहित कई गणमान्य नागरिकों ने संत रविदास जयंती पर लोगों को बधाई और शुभकामनाएँ दी हैं। कटनी में सूक्ष्म, लघु और मध्यम उद्यम विभाग के मंत्री संजय पाठक ने आज जिला व्यापार और उद्योग केंद्र के नए भवन का लोकार्पण किया। उज्जैन लोकायुक्त पुलिस ने आगर मालवा के एक कनिष्ठ आपूर्ति अधिकारी और एक लिपिक को पैंतालीस हज़ार रुपए की रिश्वत लेते रंगे हाथों गिरफ़्तार किया। अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर।
एटीएस ने पाकिस्तान से जुड़े जासूसी गिरोह का पर्दाफाश किया, गृह मंत्री भूपेंद्र सिंह ने दी बधाई। प्रदेश में अंतर्राष्ट्रीय वेदांत संस्थान की होगी स्थापना, मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने ओंकारेश्वर में की घोषणा। राष्ट्रीय कृमि दिवस के मौके पर प्रदेश के सभी स्कूलों और आंगनवाड़ियों में पिलाई गई कृमिनाशक दवा। और राज्य में सर्दी का असर हुआ कम, मौसम केंद्र ने अगले दो दिनों में पूर्वी मध्य प्रदेश में तापमान में कमी आने की संभावना जताई। इसके साथ ही pradeshik samachar का ये बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।